Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the daily current affairs of 17th of March 2022। तो गाइस आज है तारीख 17 मार्च 2022 और है थर्सडे। आज की तारीख से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs बनेंगे उन सभी Current Affairs को हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो चलो शुभारंभ करते हैं, बट उससे पहले गाइस अगर आप लोगों को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, वहां से जाकर आप लोग इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो। साथ ही साथ अगर आप लोग मुझसे कनेक्ट होना चाहते हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरे इंस्टाग्राम आईडी का लिंक मिल जाएगा, वहां पर आप लोग कनेक्ट होकर अपनी क्वेरीज को पूछ सकते हो। और जैसा कि आप लोगों को मालूम है, यह वीडियो यूपीएससी और स्टेट पीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट होता है। यहाँ पर हम लोग डेली बेसिस पर बहुत सारे इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स का डिस्कशन करते हैं, साथ ही साथ वन वर्ड क्वेश्चंस को भी देखते हैं। इसका मतलब आपको ये वीडियो काफ़ी अच्छे से सुनना है। फिर लास्ट में मैं आप लोग के लिए क्वेश्चंस लगाता हूँ जो कि आज नहीं लगा पाया हूँ। काफ़ी सारे टेक्निकल इश्यूज हो चुके थे जिसकी वजह से कल डेली करंट अफेयर का वीडियो भी नहीं आ पाया था। तो कल के जो भी आर्टिकल्स होंगे वो आगे के वीडियो में इंक्लूड कर दिए जाएंगे। उसके लिए तो पहली चीज़ परेशान मत होना, क्योंकि आर्टिकल्स में आपका यहाँ पर कोई भी स्किप नहीं करता हूँ। फिर उसके बाद यहाँ पर देखो लैपटॉप में कुछ प्रॉब्लम हो रही थी, तो अभी यहाँ पर दोपहर में सब कुछ सही हो पाया है। फिर उसके बाद यहाँ पर मैं इसको रिकॉर्ड कर पाया हूँ, पीपीटीज वगैरह बनाया हूँ, अब यहाँ पर इसको रिकॉर्ड किया जा रहा है। लेकिन फिर भी एक क्वेश्चन मैंने आप लोगों के लिए लगा दिया है जो कि यूपीएससी 2016 के प्रीवियस ईयर में पूछा गया था। तो मैं चाहता हूं कि सभी लोग ईच एंड एवरी वन इस क्वेश्चन का आंसर नीचे कमेंट सेक्शन में देने की कोशिश करें। हाल ही में भारत का जो पहला national investment and manufacturing zone है, इसको प्रपोज किया गया था कि इसको बनाने वाले हैं कहां पर? Option A Andhra Pradesh, option B Gujarat, option C Maharashtra या फिर ऑप्शन डी उत्तर प्रदेश। अब ध्यान रखना ये 2016 में क्वेश्चन पूछा गया था, तो उसी समय की ये खबर है। तो इसका सही आंसर नीचे कमेंट सेक्शन में आपको जरूर देना है। स्टार्ट करते हैं डिस्कशन को। यह है हमारा आज का सबसे पहला आर्टिकल, एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल है एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। बात करें तो पहले news का निकल कर आती है। news ये निकल कर आती है जो इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी है, जिसको हम लोग आईईए के आईईए के नाम से भी जानते हैं, तो इन्होंने यहाँ पर बताया कि भारत ने कोयले का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा किया है एज कंपेयर टू द 2020। तो मतलब साल 2021 के अंदर हम लोगों ने कोयले का ज़्यादा इस्तेमाल किया है, कोयले से बहुत सारी पावर को जनरेट किया है। तो आपको इसमें दिक्कत क्या है? दिक्कत यह है कि पोल्यूशन बहुत ज़्यादा हो रहा है। अब कोयले के इस्तेमाल से पोल्यूशन ज़्यादा हो रहा है तो हमारे जो टारगेट्स हैं, क्लाइमेट जो चेंज है उसको रोकने का जो हमारा का पूरा अचीवमेंट है उसके अंदर बहुत ज़्यादा देरी होती हुई चली जाएगी। तो अपने आप में यहाँ पर एक बहुत बड़ा कंसर्न देखने को मिलेगा। तो 2020 के कंपैरिजन में 2021 में कोयले का ज़्यादा इस्तेमाल हुआ और ऐसा यहाँ पर डाउन टू अर्थ की एक रिपोर्ट ने बताया है। डाउन टू अर्थ एक one of the most important source हमारे करंट अफेयर के लिए आपको पता ही होगा। यहाँ पर आप लोग देख पाओगे India used more coal power in 2021 than 2020। Okay, अब आगे हम लोग काफ़ी अच्छे से चीज़ों को एनालाइज करेंगे, बस खाली सुनते हुए चलना।
हर एक आर्टिकल को काफ़ी डिटेल में मैं आपके साथ डिस्कस करता हूँ। मेंस में कैसे यूज़ हो सकता है वो बताऊंगा, साथ ही साथ प्रीलिम्स के लिए क्या-क्या इंपॉर्टेंट हो सकता है वो भी मैं आप लोगों को यहाँ पर बताने वाला हूँ। यहाँ पर अगर एनालिसिस देखें इस रिपोर्ट का तो इसने बताया भारत ने लगभग तेरह परसेंट ज़्यादा कोयले का इस्तेमाल किया इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट करने के लिए। ऑब्वियस ही बात है, कोयले को जलाकर हम लोग बिजली का उत्पादन कर रहे हैं, आपको पता होगा। तो 2021 के अंदर इस उत्पादन को बढ़ाया गया तो कोयले की पावर का ज़्यादा इस्तेमाल हुआ है, ऐसा यहाँ पर बताया गया। और इसका ज़्यादा इस्तेमाल होने की वजह से हमारे भविष्य में फ़र्क पड़ेगा। भविष्य में क्या फ़र्क पड़ेगा, हमने अपने क्लाइमेट गोल्स को, काफ़ी सारे गोल्स हैं जो कि हमने सेट कर रखे हैं, जिसमें से एक क्लाइमेट गोल्स भी है। क्लाइमेट गोल्स के अंदर क्या डिसाइड किया हमने कि पोल्यूशन को हम लगातार कम करेंगे, ठीक है, हम लोग क्लाइमेट चेंज को टैकल करेंगे, जो गर्मी लगातार बढ़ रही है, एनवायरनमेंट में कार्बन रिलीज हो रहा है, उसको हम कंट्रोल करेंगे। तो ये बताओ, इधर हम कोयले का जो यूज़ है उसको बढ़ा चुके हैं, तो क्या अपने गोल को अचीव कर पाएंगे? नहीं। तो इसमें एक बहुत बड़ा गैप जनरेट हो रहा है। तो इस रिपोर्ट ने यहाँ पर यह भी चीज़ें मेंशन करी हैं कि कहीं ना कहीं इससे आने वाले टाइम फ्यूचर में काफ़ी प्रॉब्लम्स होती हुई नजर आएंगी। क्लियर हुआ। देन उसके बाद यहाँ पर बात की गई कार्बन डाइऑक्साइड एमिशंस के बारे में। इंडिया के अंदर जो कार्बन डाइऑक्साइड का एमिशन है साल 2021 के अंदर ये 80 मेगाटन्स तक का पहुंच चुका है। और बताया गया कि कोविड के समय से पहले, क्योंकि 2020 में कोविड आया, कोविड से पहले वाला जो साल था इतना जो कार्बन डाइऑक्साइड है उस समय नहीं एमिट हो रहा था जितना 2021 के अंदर एमिट किया गया है। तो अगेन यहाँ पर क्या बोला गया, प्री पेंडेमिक से ज़्यादा आज के टाइम पर 2021 में कार्बन का जो एमिशन है वो ज़्यादा देखने को मिला। तो मतलब यहाँ अगेन पॉल्यूशन बढ़ता हुआ नजर आया। तीसरा, आपको रिन्यूएबल एनर्जी स्लो डाउन देखने को मिलेगी। अब ऑब्वियस ही बात है, हम लोग क्या कर रहे हैं, रिन्यूएबल एनर्जी के ऊपर फोकस होना चल रहा है, इधर कोयला जलाया जा रहा है, इसकी वजह से क्लाइमेट गोल्स हमारे अफेक्ट हो रहे हैं, पोल्यूशन बढ़ा बढ़ रहा है। अब यहाँ पर क्या हो रहा है, जो हमारा टारगेट था कि हम लोग रिन्यूएबल एनर्जी को जनरेट करेंगे, रिन्यूएबल एनर्जी का मतलब यह है हम लोग एक ऐसी एनर्जी जनरेट करें जिससे कि कोई पोल्यूशन ना हो, ठीक है। जैसे अगर हम लोग बात करें तो हमने सोलर एनर्जी, सोलर पैनल्स का इस्तेमाल करके सोलर की ऊर्जा से हमने बिजली का उत्पादन किया, या विंड एनर्जी हुआ, तो इस प्रकार से यहाँ पर हम लोग एनर्जी को जनरेट करते हैं, वो हमारी रिन्यूएबल एनर्जी कहलाती है। तो जो रिन्यूएबल एनर्जी की ग्रोथ है ना, जिस प्रकार से हम लोग आगे जनरेट कर रहे थे वो यहाँ पर मतलब उसकी जो स्पीड है वो काफ़ी स्लो हो चुकी है, ऐसा यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। आगे बढ़ते हैं, फिर उसके बाद ये तो हमने देखा इंडिया का डेटा कि स्पेसिफिकली भारत के अंदर यहाँ पर क्या-क्या हो रहा है, खासकर कोल के पावर को लेकर और साथ ही साथ यहाँ पर आ, हमारे क्लाइमेट चेंज को लेकर। अब बात करते हैं ग्लोबल डेटा, दुनिया भर के अंदर क्या-क्या सिनेरियो देखने को मिलेगा। सबसे पहला पॉइंट देखो, ग्लोबल डेटा के अंदर पोस्ट पीरियड और प्री पीरियड दोनों को यहाँ पर अलग-अलग डिवाइड किया गया, मतलब कोरोना से पहले का समय और कोरोना के बाद का समय यहाँ पर डिवाइड किया गया है। क्या बताया गया यहाँ पर, जो सी ओ टू का एमिशन है दुनिया भर में ये कम हुआ। कोविड नाइन्टीन के टाइम पर जैसे जैसे कोविड नाइन्टीन फैलना चालू हुआ, हुआ क्या, लॉकडाउन्स लगे, यहाँ पर चीज़ें रुक सी गई थी, दुनिया भर में लॉकडाउन लग चुका था, कोई बाहर निकल नहीं रहा था, इतनी ट्रैवलिंग हो नहीं रही थी, तो इससे पोल्यूशन कंट्रोल हो रहा था, ये यहाँ पर बताया गया, ठीक है। तो स्टार्टिंग में ये देखने को मिला, लेकिन ओवरऑल जब आप देखते हो 2020 के अंदर तो जो दुनिया भर का एमिशन था वो ड्रॉप डाउन हुआ, कम हुआ 5.4 परसेंट से, ऐसा भी यहाँ पर बताया जा रहा है। तो देखो ओवरऑल पोल्यूशन तो दुनिया भर में तो कम हुआ है, ऐसा हम लोगों ने देखा है। दूसरा पॉइंट यहाँ पे क्या बताया गया, राइज इन रिन्यूएबल्स। अगर हम लोग पूरे दुनिया भर की बात करें तो लोग जो है कोल से शिफ्ट हुए हैं दूसरी दूसरी एनर्जी के ऊपर, रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ शिफ्ट हुए हैं। रिन्यूएबल एनर्जी का काफ़ी इस्तेमाल किया गया है और रिन्यूएबल एनर्जी क्या होती है अभी मैंने आपको थोड़े मिनट पहले ही बताया है। देन उसके बाद मीथेन लेवल्स के बारे में चर्चा की गई। दुनिया भर के अंदर जो मीथेन का लेवल है वो काफ़ी बढ़ चुका है, लगभग पाँच प्रतिशत से ज़्यादा बढ़ता हुआ नजर आया 2021 के अंदर। लेकिन फिर भी यहाँ पर पेंड, जो पेंडेमिक का पहले वाला समय था उससे कम है, लेकिन फिर भी मीथेन का लेवल बढ़ा है, पोल्यूशन बढ़ा है। फिर ग्रीन हाउस गैस एमिशन की बात करें तो पूरा ओवरऑल अगर दुनिया भर का हम लोग ग्रीन हाउस गैस एमिशन का डेटा देखते हैं तो वो लगभग 40.8 गीगाटन्स ऑफ CO2 तक पहुंच चुका है 2021 के अंदर में, ऐसा बताया गया। ठीक है, फिर उसके बाद यहाँ पर आप देख पाओगे जो भी एमिशंस हुआ है, दुनिया के जो पावर प्लांट्स वो यहाँ पर एमिशन कर रहे हैं वो 2021 के अंदर अपने आप में एक पीक पर पहुंच चुका है, एक हाईएस्ट लेवल पर पहुंच चुका है। तो 2021 के अंदर पोल्यूशन, ओवरऑल पोल्यूशन अगर हम लोग देखें तो इंक्रीज होता हुआ भी नजर आया है। कुछ कुछ चीज़ों के ऊपर कंट्रोल लगा है बट सभी चीज़ों के ऊपर कंट्रोल नहीं लग पाया है। जैसे global sorry green house gases देखेंगे तो वो बड़ी हैं, मीथेन लेवल्स बढ़ा है, लेकिन साथ ही साथ रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ भी लोगों का यहाँ पर आप कह सकते हो यूज़ है वो बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। तो ये डेटा बताया गया। तो इंडिया में क्या हुआ वो हमने डिस्कस किया, ग्लोबल डेटा क्या हुआ है वो हमने उसको डिस्कस किया। फिर उसके बाद यहाँ पर ये भी बताया गया कि देखो हमने ये भी देखा है कि ज़्यादातर कोयले की तरफ शिफ्ट हुए हैं, तो कोयला क्यों यहाँ पर इतना यूज़ किया जा रहा है, उसके पीछे के कारण क्या है, मैं आप लोग को वो बताता हूँ। पहला यहाँ पर पॉइंट आपको देखने को मिलेगा, यूएस हो गया और ही बहुत सारी यूरोपियन कंट्रीज हो गई, वो लोग यहाँ पर कोयले की तरफ बढ़ चुके हैं। और ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि देखो यहाँ पर कोयले की जो कॉस्ट है ना, इसको ऑपरेट करने की वो बहुत सस्ती पड़ती है as compare to the gas. तो गैस फायर्ड जो पावर प्लांट्स होते हैं वो बहुत महंगे होते हैं, कोयला काफ़ी सस्ता पड़ जाता है, इसकी वजह से कोयले की तरफ ज़्यादा लोग मुड़ चुके हैं, कोयले का यूज़ ज़्यादा हुआ है। अब अगर हम लोग बात करें भारत के अंदर कोल कंजम्पशंस को लेकर हमारे पास क्या डेटा निकल कर आता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट डेटा है, चाहो तो आप लोग इसको नोट डाउन कर सकते हो, अदरवाइज पीडीएफ आपको मिल ही जाएगा। जब हम बात करते हैं इंडिया की, तो इंडिया आज के टाइम पर एक सेकंड लार्जेस्ट इंपोर्टर है, कंज्यूमर है और साथ ही साथ कोल का प्रोड्यूसर भी देखने को मिलता है। फिर साथ ही साथ दुनिया में पांचवें नंबर पर सबसे ज़्यादा पाए जाने वाले रिजर्व्स के कैटेगरी में भारत आपको देखने को मिल जाता है। ठीक है, फिर उसके बाद और क्या बताया गया, हम लोग अगर देखें तो बहुत सारा कोयला हम लोग प्रोड्यूस करने के साथ साथ इंपोर्ट भी करते हैं अलग अलग कंट्री से। तो इंपोर्ट कहाँ कहाँ से किया जाता है, इंडोनेशिया, ऑस्ट्रेलिया, साउथ अफ्रीका से हम लोग इस कोयले को खरीदते हैं। भारत के अंदर कोयले के भंडार, सबसे बड़े हाईएस्ट कोयले के भंडार कहाँ पर देखने को मिलेंगे, तो वो जगह है झारखंड, ओडिशा और उसके बाद छत्तीसगढ़। जो कोयला है आज के टाइम पर आप देख पाओगे भारत के अंदर जो भी इलेक्ट्रिसिटी है उसमें यहाँ पर कोयले का सत्तर परसेंट का योगदान देखने को मिलेगा।
नाउ अब यहाँ पर एक चीज़ और नोट डाउन करनी है, आगे मैं आपको जो भी इंफॉर्मेशन देने वाला हूँ अगेन वो प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, इसी आर्टिकल से संबंधित है, क्योंकि हम लोग कोयले के बारे में बात करी है, हम लोगों ने इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी ने इस रिपोर्ट को पब्लिश किया है, वो हमने देखा है। तो कोयले के बारे में आपको स्पेसिफिकली पता होना चाहिए, क्योंकि जीएस पेपर वन के अंदर मिनरल्स एंड रिसोर्सेज करके आपके सिलेबस के अंदर टॉपिक लिखा गया है। जब हम बात करते हैं कोयले की, तो कोयला यहाँ पर आपको ब्लैक ब्राउनिश करके यहाँ पर एक सेडिमेंट्री रॉक देखने को मिलता है जो कि कार्बन से बना हुआ है। ऑब्वियस सी बात है, कोयले के अंदर आपको कार्बन मिलता है, कोयले को जलाते हैं, वो यहाँ पर वही कार्बन जलता है, वो हम लोग को पावर जनरेट करके देता है। ठीक है, अगर हम लोग बात करें कोयला अच्छी क्वालिटी का कौन सा होता है, ऑब्वियस सी बात है जिसके अंदर कार्बन ज़्यादा होगा। ठीक है, अब जिसके अंदर कार्बन ज़्यादा होगा वो हमें ज़्यादा पावर देगा, ज़्यादा लंबे समय तक यहाँ पर जलकर पावर देता हुआ नजर आएगा। क्लियर हुआ? नाउ अब हम बात करते हैं कोयले के मेजर यूजेस क्या क्या हैं, इसके मेजर यहाँ पर आपको काम क्या क्या देखने को मिलेंगे। सबसे पहला, पावर जनरेट करने के लिए काम करता है, मतलब इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट करता है थर्मल पावर प्लांट्स के अंदर। स्टील के प्रोडक्शन के अंदर हम लोग कोकिंग कोल का इस्तेमाल करते हैं, प्लस एल्यूमिनियम हुआ, उसके बाद पेपर मैन्युफैक्चरिंग के लिए, केमिकल्स के लिए, फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज़ के लिए भी यहाँ पर कोयले का इस्तेमाल होता है। तो कोयले के यूजेस क्या क्या हैं ये भी समझ लेना। अब आते हैं सबसे इंपॉर्टेंट स्लाइड के ऊपर। कोयले के प्रकार भी यहाँ पर देखने को मिलते हैं। क्या प्रकार होते हैं? बिल्कुल चार प्रकार के टाइप के, चार टाइप के कोयले आपको देखने को मिलते हैं। कौन कौन से? एंथ्रासाइट, बिटुमिनस, सब बिटुमिनस और लिग्नाइट। एंथ्रासाइट की बात करते हैं तो एंथ्रासाइट एक हाईएस्ट ग्रेड ऑफ कोल माना जाता है। इसके अंदर बहुत अच्छी मात्रा में कार्बन प्रेजेंट होता है और जैसा मैंने आप लोगों को अर्लियर बताया कि कार्बन ज़्यादा होना मतलब एक अच्छा कोयला होना, आपको ज़्यादा एनर्जी वो देगा। जो एंथ्रासाइट कोयला है ये काफ़ी हार्ड है, ब्रिटल है, ब्लैक कलर का दिखता है और काफ़ी चमकदार भी देखने को मिलता है। ये आपको छोटे-छोटे एरियाज में देखने को मिलेगा, खासकर जम्मू एंड कश्मीर के बहुत सारे रीजन में ये कोयला पाया जाता है। देन उसके बाद एंथ्रासाइट के बाद बिटुमिनस आता है। बिटुमिनस एक मीडियम ग्रेड का कोयला देखने को मिलता है। इसके अंदर भी जो हीटिंग कैपेसिटी है वो काफ़ी अच्छी खासी होती है। ज़्यादातर यहाँ पर ये जो कोयला है इससे इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करते हैं। तो अगर आपसे पूछा जाए मोस्ट कॉमन कोल जिससे भारत के अंदर इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट किया जाता है, तो उसमें बिटुमिनस लगा देना अगर बिटुमिनस ऑप्शन के अंदर प्रेजेंट है तो। देखो ज़्यादातर यहाँ पर जो बिटुमिनस कोल है ये आपको झारखंड, ओडिशा, वेस्ट बंगाल, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश के अंदर नजर आता है। नाउ आते हैं सब बिटुमिनस के ऊपर। तो सब बिटुमिनस यहाँ पर आपको अगेन ये ब्लैक कलर का देखने को मिलता है, थोड़ा सा डल होता है, ज़्यादा शाइनी होता नहीं है। एंथ्रासाइट काफ़ी शाइनी होता है, बट यहाँ पर सब बिटुमिनस ज़्यादा शाइनी नहीं होता है। लिग्नाइट की अगर हम बात करते हैं तो लिग्नाइट एक लोएस्ट ग्रेड कोल देखने को मिलता है, मतलब इसकी क्वालिटी सबसे ज़्यादा लो वाली देखने को मिलती है। इसके अंदर कार्बन बहुत कम होता है और ये लिग्नाइट वाला जो कोयला है ये राजस्थान, तमिलनाडु और उसके साथ साथ जम्मू एंड कश्मीर वाले रीजन में देखने को मिल जाता है। अब यहाँ पर आप लोग पिक्चर देखना चाहोगे तो इस प्रकार से पिक्चर देख पाओगे। एंथ्रासाइट, सेमी एंथ्रासाइट, मतलब ये एंथ्रासाइट वाला कोयला देखने को मिलेगा। इधर बिटुमिनस, सब बिटुमिनस आपको ये देखने को मिल जाएगा, जैसे मैंने आप लोगों को बताया ये कलर थोड़ा डल देखने को मिलता है, ये काफ़ी चमकदार होता है, हमने अभी पढ़ा। देन उसके बाद ये कुछ और कोल के प्रकार यहाँ पर देखने को मिलते हैं, बट जो मेजरली हैं वो आपको चार ये प्रकार देखने को मिल जाते हैं। चार प्रकार कौन कौन से हैं ये आपको रट जाना चाहिए।
आगे बात करते हैं, कोयले का यूज़ मैंने आपको बता ही दिया है, जो सॉलिड कोल होता है, ठीक है, जो ठोस कोल होता है, जो कोक होता है, इसका हम इस्तेमाल करते हैं लोहा बनाने के लिए, कुछ और मेटल्स बनाने के लिए। जो लिक्विड कोल होता है जिसको हम लोग कोर तार बोलते हैं, ठीक है, अब ये जो कोल तार होता है इसका हम लोग इस्तेमाल करते हैं डाई बनाने के लिए, ड्रग्स बनाने के लिए और परफ्यूम्स बनाने के लिए। कोल गैस का भी इस्तेमाल होता है, जो कोल गैस होती है यहाँ पर इसको हम लोग इस्तेमाल करते हैं इंडस्ट्रीज़ के अंदर में। तो अगेन यहाँ पर ये कोल के सारे यूजेज हो गए। अब बात करते हैं इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी के बारे में, क्योंकि ओवरऑल जब आप लोग इस आर्टिकल की शुरुआत देखोगे तो यहाँ पर इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी की ही चर्चा की गई है, क्योंकि इसी ने यहाँ पर इस रिपोर्ट को जारी किया है जहाँ पे बताया 2021 के अंदर कोयले का यूज़ काफ़ी बड़ा है, लोग कोयले की तरफ शिफ्ट हुए हैं। रीज़न मैंने आपको बता ही दिया है। नाउ अब इस बॉडी के बारे में भी जान लेते हैं, क्योंकि जीएस पेपर टू के अंदर इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशन करके आपके सिलेबस के अंदर वो टॉपिक देखने को मिलेगा। यहाँ पे बात की है इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी के बारे में, तो इसका ओरिजिन कब हुआ था, 1974 में हुआ था, ताकि जो तेल की सप्लाई है वो सिक्योरिटी तरीके से हो सके, वो इंश्योर करने के लिए इस बॉडी को बनाया गया था। इसका मेजर ऑब्जेक्टिव है यहाँ पर कि देखो आईए को एस्टेब्लिश इसीलिए किया गया था कि जो international forum for energy corporation है, यहाँ पर ये अलग अलग वैरायटी ऑफ इश्यूज देखने को मिलते हैं, जैसे सप्लाई हो गई, सप्लाई के अंदर एक सिक्योरिटी रहे, लॉन्ग टर्म पॉलिसी हो गया, उसके बाद यहाँ पर टेक्नोलॉजी कोलेब्रेशन हो गया, इंटरनेशनल एनर्जी रिलेशंस हो गया, रिसर्च एंड डेवलपमेंट हो गया। तो इन सब चीज़ों के ऊपर काम करने के लिए एक बॉडी होनी चाहिए जिसके मतलब एनर्जी सेक्टर के ऊपर पूरी तरह से फोकस करने वाली एक पर्टिकुलर बॉडी होनी चाहिए। दैट इज़ वाई हम लोग इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी को लेकर आए। अब इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी के अंदर कौन कौन से मेंबर्स देखने को मिलेंगे, तो यहाँ पर टोटल आपको 30 मेंबर कंट्रीज देखने को मिलेंगी, 8 एसोसिएशन कंट्रीज हैं और 3 एक्सचेंज कंट्रीज यहाँ पर देखने को मिल जाती हैं। और यहाँ पे अगर हम लोग बात करें, जो भी कैंडिडेट कंट्री होती है इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी की, वो यहाँ पर एक मेंबर कंट्री OECD की भी होनी चाहिए, ये यहाँ पर बताया गया। इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी का मेंबर बनने के लिए रिक्वायरमेंट है किसी भी देश को कि उसके पास 90 दिन का एडवांस ऑयल होना चाहिए, मतलब कि अगर उसके देश में तेल ना आए तो 90 दिन तक का रिजर्व जो है उसके पास जो भंडार है वो भरे हुए होने चाहिए ऑयल के, ठीक है। और इंडिया कौन सा मेंबर है इसका, तो इंडिया एक एसोसिएट मेंबर है साल 2017 से ही। और ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी अलग अलग प्रकार की रिपोर्ट्स को पब्लिश करता है, ये भी आपसे पूछ लिया जाता है कि हाँ ये रिपोर्ट कौन पब्लिश करता है, आपने देखे होंगे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस। तो यहाँ पर international energy agency world energy outlook को पब्लिश करता है, then energy technology perspective, then world energy balances, then world energy statistics, then net zero by 2050। ये सारे इंपॉर्टेंट रिपोर्ट्स जिसको पब्लिश किया जाता है। आई होप आपको मज़ा आ चुका होगा, बहुत अच्छे से आप लोगों ने सारी चीज़ों को क्लियर कर लिया है, और क्लियर कर लिया है तो फटाफट वीडियो को लाइक करना। और हमने टारगेट रखा है अपना टू के प्लस लाइक्स का, तो आज आप लोगों को यहाँ पर इस वीडियो पर 2000 से ज़्यादा लाइक्स पहुँचाने हैं।
उसके बाद आपको पता होगा इंपॉर्टेंट डेज को भी हम लोग कवर करते हैं, एक डे को देखते हैं। तो 16 मार्च कल था, तो 16 मार्च में अगर हम लोग बात करें कौन सा दिन मनाया जाता है, नेशनल वैक्सीनेशन डे को सेलिब्रेट किया जाता है, ध्यान रखना। नेशनल वैक्सीनेशन डे के बारे में जब हम बात करते हैं तो इसको हर साल ऑब्जर्व किया जाता है 16 मार्च को, ताकि हम लोग बता सकें कि आखिरकार वैक्सीन का क्या इंपॉर्टेंट रोल है, वैक्सीन का क्या इंपॉर्टेंस है लोगों की हेल्थ के लिए। नेशनल वैक्सीनेशन डे 2022 वाला जो इस साल वाला देखने को मिला है, 16 मार्च को मनाया गया। यहाँ पर इसके माध्यम से हम लोगों ने जागरूकता फैलाई है, एक मैसेज भेजा है कि किस प्रकार से वैक्सीनेशन और जो इम्यूनाइजेशन है वो एक इंपॉर्टेंट तरीका है लोगों में इन्फेक्शन को रोकने के लिए। तो हाईली इन्फेक्शियस डिजीज़ को रोकने के लिए वैक्सीन बहुत इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पे कोई भी दिन सेलिब्रेट किया जाता है तो उसका एक पर्टिकुलर थीम होता है, हर साल अलग-अलग थीम होते हैं, अलग-अलग थीम के बेसिस पर वनडे एग्जामिनेशन में क्वेश्चन बन जाते हैं। तो नेशनल वैक्सीनेशन डे 2022 का थीम आपको देखने को मिलेगा, वो है वैक्सीन्स वर्क फॉर ऑल। जो वैक्सीन है वो सभी के लिए काम करती है। नेशनल वैक्सीनेशन डे 2022 का जो ये थीम है वो हाईलाइट करता है कि वैक्सीन जो है किस प्रकार से काम करती है, जान बचाती है दुनिया भर में लोगों की। ओके, आगे बढ़ते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। नेक्स्ट आर्टिकल बहुत ज़बरदस्त होने वाला है, बहुत सारी नई चीज़ें आप लोग यहाँ पर सीखने वाले हो। अगली न्यूज़ में बात की गई है रशिया को अभी रद्द कर दिया गया है मोस्ट फेवर्ड नेशन स्टेटस से। तो रशिया का मोस्ट फेवर्ड नेशन स्टेटस छीन लिया गया। डिस्कस करेंगे most favoured nation F M F N यहाँ पर स्टेटस क्या होता है, प्लस यहाँ पर इसका स्टेटस छीनने की वजह से रशिया के ऊपर कितना बुरा इंपैक्ट पड़ सकता है, प्लस उसके बाद हम ये भी देखेंगे कि अगर यहाँ पर किसी के पास ये स्टेटस होता है तो उसे कितना फ़ायदा देखने को मिलता है। तो Indian Express का ये आर्टिकल है, डिटेल में काफ़ी Indian Express ने इन सारी चीज़ों को बताया है। जैसे आप लोग देख पा रहे होंगे कि यूनाइटेड स्टेट्स मतलब यूएस ने और यूरोपियन यूनियन, ब्रिटेन, कनाडा और जापान, ये पांच देश आपको देखने को मिलेंगे जिन्होंने मिलकर साथ में मिलकर रशिया का मोस्ट फेवर्ड नेशन स्टेटस रद्द कर दिया है। क्यों रद्द किया है? क्योंकि लगातार रशिया यूक्रेन का इन्वेजन कर रहा है, लगातार यूक्रेन के ऊपर अटैक कर रहा है। अब कहाँ कहाँ पर हैं ये सारी कंट्रीज, तो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, इधर रशिया हो गया, इधर यूक्रेन देखने को मिलेगा। तो रशिया आज के टाइम पर लगातार यूक्रेन के ऊपर अटैक कर रहा है। ये सारे जो डॉट्स आप देख पा रहे हो उस प्रकार से घेर चुका है। यूक्रेन की कैपिटल कीव आपको ये देखने को मिलेगी, इसको पूरी तरह से घेर चुका है, इसको ऊपर पूरी तरह से बॉम्बार्डिंग कर रहा है। बेलारूस से यहाँ पर बॉम्बार्डिंग की जा रही है, नीचे से बॉम्बार्डिंग की जा रही है। तो यहाँ पर ये वाला जो रीजन है ये ऑलरेडी यहाँ पर रशिया इसको कब्जा चुका है, क्रीमिया वाला रीजन है। यहाँ पे दो देश हैं, दोनतेस्क और लुहांस्क, इसको रशिया बोल चुका है कि अलग अलग देश इनको एक रिकग्निशन दे चुका है। तो ये सारा इंसिडेंट चल रहा है जिसकी वजह से रशिया के ऊपर बहुत सारे इकोनॉमिक सैंक्शंस लगाए गए, स्विफ्ट कोड से बाहर निकाला गया। देन उसके बाद एक और स्टेप ये उठा लिया गया कि हाँ रशिया का जो मोस्ट फेवर्ड नेशन है वो भी रद्द कर दिया गया है। ठीक है, तो अब यहाँ पर डायरेक्ट टॉपिक पर आते हैं कि आखिरकार मोस्ट फेवर्ड नेशन होता क्या है। देखो, जो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन होता है, मतलब जो भी हमारे दुनिया भर का व्यापार देखता है, जिसका नाम है डब्ल्यूटीओ, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के 164 मेंबर्स, एक मेंबर यहाँ पर देखने को मिलते हैं, जो कि साथ में मिलकर ट्रीट करते हैं एक दूसरे को इक्वली। ठीक है, सबको बहुत सारे बेनिफिट्स मिलते हैं, एक दूसरे को यहाँ पर हेल्प करते हैं, टैरिफ कम कर देते हैं, कोटा, और भी जो भी यहाँ पर ट्रेड के अंदर रुकावटें होती हैं, ड्यूटीज़ होती हैं और भी बहुत सारे एक्स्ट्रा चार्जेस होते हैं, उन सबको यहाँ पर कम करके आपस में ट्रेड करते हैं। और इसी को कम करने को हम लोग बोलते हैं मोस्ट फेवर्ड नेशन ट्रीटमेंट, मतलब नॉन डिस्क्रिमिनेशन। यहाँ पर देखो सिंपल सी बात है, जैसे भारत की बात करते हैं इंडिया की, तो इंडिया ने यहाँ पर पाकिस्तान को एक मोस्ट फेवर्ड नेशन कैटेगरी के अंदर रख रखा है सपोज, है ना, और उसके साथ साथ श्रीलंका को मोस्ट फेवर्ड नेशन कैटेगरी के अंदर रख रखा है, और भी कुछ देश हैं उनको मोस्ट फेवर्ड नेशन कैटेगरी के अंदर रख रखा है। तो भारत पाकिस्तान के साथ यहाँ पर जो व्यापार करेगा, यहाँ पर ट्रेड टैरिफ वगैरह के ऊपर छूट मिलेगी। पाकिस्तान हमें कुछ सामान भेजा तो हम यहाँ पर उसके ऊपर जो टैरिफ वगैरह है वो उसके ऊपर छूट दे देंगे, टैरिफ के ऊपर छूट मिलेगी, इंपोर्ट के ऊपर छूट मिलेगी, और जो व्यापार के अंदर काफ़ी सारे रुकावटें हैं वो सब के ऊपर यहाँ पर छूट मिल जाएगी। ठीक है, ये होता है। अब यहाँ पर आप देख पाओगे जैसा पाकिस्तान के साथ छूट दी जा रही है, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है डब्ल्यूटीओ के मेंबर्स सभी लोग हैं, तो भारत ने यहाँ पर क्या कर रखा है, इनके साथ ट्रेड कर रखा है। तो यहाँ पर ये जो अग्रीमेंट है ये पाकिस्तान के साथ भी देखने को मिलेगा, श्रीलंका के साथ भी देखने को मिलेगा, और भी कंट्रीज के साथ देखने को मिलेगा। तो सभी के साथ यहाँ पर ये करना पड़ता है, जो व्यापार है उसके अंदर छूट दी जाती है, जो इंपोर्ट वगैरह है उसको कम कर दिया जाता है। इसी को हम लोग बोलते हैं मोस्ट फेवर्ड नेशन ट्रीटमेंट। तो अब इस ट्रीटमेंट में कौन कौन सी कंट्री बाहर हैं, तो यहाँ पर देखो बोला गया है कि आज के टाइम पर इस डब्ल्यूटीओ से Iran, North Korea, Syria, Russia और रशिया का साथ ही बेलारूस, तो ये कुछ रशियन मतलब रशियन एलाई बेलारूस आपको देखने को मिलेगा। अब तो वैसे भी रशिया को भी बाहर निकाल दिया जा रहा है। तो ईरान, नॉर्थ कोरिया, सीरिया और सीरिया और साथ साथ बेलारूस, ये चार देश हैं जो कि यहाँ पर डब्ल्यूटीओ से बाहर हैं, तो इनको हम लोग मोस्ट फेवर्ड नेशन की कैटेगरी के अंदर नहीं रखते हैं। तो डब्ल्यूटीओ का जो हिस्सा होगा, मतलब एक सौ चौंसठ मेंबर्स हैं, यही यहाँ पर मोस्ट फेवर्ड नेशन का जो भी ये स्टेटस है इसका लाभ उठा सकते हैं। मोस्ट फेवर्ड नेशन का प्रिंसिपल मैंने आपको बता दिया क्या है। ये स्टार्ट होता है world war three, world war two के बाद में, और साथ ही साथ यहाँ पर देखो इसका मेजर मकसद यही था कि हम लोग क्या कर सकें, दुनिया भर के अंदर जो ट्रेड है, पॉलिसीज़ हैं, उसको और ज़्यादा बढ़ा सकें। ठीक है, ये हमारा मेजर मकसद था और इसी के बाद हम लोगों ने काम किया। पहला क्वेश्चन दिमाग में आएगा, चलो हमने ये कर भी लिया किसी कंट्री के साथ में, तो इस मोस्ट फेवर्ड नेशन स्टेटस का फ़ायदा क्या होगा? देखो जिसको भी मोस्ट फेवर्ड नेशन स्टेटस का, मोस्ट फेवर्ड नेशन का स्टेटस मिलेगा वो कहीं ना कहीं हाईली बेनिफिशियल कंट्रीज देखने को मिलेंगी। ठीक है, यहाँ पर क्या होगा, उनको बहुत फायदा होगा। कैसे फायदा होगा कि एमएफएन स्टेटस जो है ये कंट्री को एक एक्सेस देता है कि वो यहाँ पर दुनिया भर के मार्केट में आराम से उतर सकती है कंट्री, दुनिया भर के मार्केट में उतर कर, फॉरेन मार्केट में उतर कर ट्रेड कर सकती है। और ट्रेड के ऊपर जो भी रुकावटें हैं, जो बैरियर्स हैं, ठीक है, और ही बहुत सारी रुकावटें लगती हैं, एक्स्ट्रा चार्जेस वगैरह की रुकावटें लगती हैं, उन सबको कम कर दिया जाएगा। जो एक्सपोर्ट के ऊपर कॉस्ट लगता है उसका रिड्यूस कर दिया जाएगा। ठीक है, ये आप लोग देख पाओगे। तो इस प्रकार से बहुत सारी चांसेस मिलते हैं ताकि बिजनेस ग्रो कर पाए, कंट्रीज के बीच में व्यापार बढ़ पाए। तो ये व्यापार और ज़्यादा बढ़ जाता है जब कंट्री एमएफएन स्टेटस के अंदर में आती हैं। तो क्लियर हुआ? अब यहाँ पर क्या बोला जाता है, देखो जो ये बिजनेस बढ़िया होगा, एक्सपोर्ट इंक्रीज होगा, कंट्री की इकॉनमी सब कुछ बढ़िया चलेगी, तो ये विन विन सिचुएशन होती है सभी लोगों के लिए, ठीक है। सभी यहाँ पर कंट्रीज आपस में व्यापार कर रही हैं। अच्छा, अब हम लोग किसी को सामान बेच रहे हैं, उस पर टैरिफ नहीं लग रहा उसके देश के अंदर, फिर वो हमें सामान बेचेगा, हमारे को एक्स्ट्रा चार्जेस नहीं लगेंगे, तो यहाँ पर एक विन विन सिचुएशन होती है सभी लोगों के लिए। तो क्या भारत का भी यहाँ पर M F S, M F N status देखने को मिलेगा? बिल्कुल देखने को मिलेगा। और भारत ने पाकिस्तान से अपना स्टेटस विड्रॉ भी कर लिया था। इंडिया ने अपना मोस्ट फेवर्ड नेशन स्टेटस जो हमने पाकिस्तान को दिया था वो भारत ने खुद विड्रॉ कर लिया था। अब एक क्वेश्चन दिमाग में आएगा कि हमने क्यों विड्रॉ किया, क्योंकि यहाँ पर पाकिस्तान ने, इंडिया ने पता है क्यों सस्पेंड किया था, पाकिस्तान ने एक सुसाइड अटैक किया था जो यहाँ पर पुलवामा अटैक जो हुआ था, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर हमने क्या किया, ये मोस्ट फेवर्ड नेशन का स्टेटस छीन लिया। अब जो भी यहाँ पर सामान भेजता पाकिस्तान उसके ऊपर सब कुछ लगेगा, टैक्स वगैरह जो भी यहाँ पर टैरिफ्स वगैरह लगते थे वो सब लगेंगे, ठीक है। और सामान प्रोडक्ट यहाँ पर महंगा बिकेगा और जो रिलेशन हो रहे थे व्यापार के अंदर वो नहीं देखने को मिलेंगे। नाउ प्रोसीजर क्या होता है कि अगर कोई व्यक्ति यहाँ पर एमएफएन स्टेटस को सस्पेंड करना चाहती है किसी दूसरे कंट्री का तो वो कर सकती है, बिल्कुल कर सकती है, इसका कोई भी फॉर्मल प्रोसीजर नहीं है, तो आप यहाँ पर इसके बारे में कर सकते हो, ऐसा भी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। नाउ क्वेश्चन यह है कि अभी रशिया का जो ये एमएफएन स्टेटस है इसको छीन लिया गया है, तो इसकी वजह से रशिया के ऊपर क्या इंपैक्ट पड़ता हुआ नजर आएगा है, तो उसके बारे में अगर हम लोग देखें तो जो रशिया का एमएफएन स्टेटस है जब इसको रद्द कर दिया गया तो इससे एक बहुत तगड़ा सिग्नल यहाँ पर भेजा जा रहा है कि यूएस यानी यूनाइटेड स्टेट्स और साथ ही साथ वेस्टर्न कंट्रीज जो ये आपको देखने को मिलेंगी, यूरोपियन यूनियन देखने को मिलेगा, वो सब यहाँ पर रशिया को एज अ इकोनॉमिक पार्टनर नहीं देखने वाली, रशिया के साथ व्यापार नहीं करने वाली। व्यापार होता भी है तो वो जो टैरिफ वगैरह है वो सब यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। फिलहाल तो अभी व्यापार पूरी तरह से बैन कर दिया है, आपको पता ही होगा। रशिया यूक्रेन के जैसे जैसे विवाद बढ़ते रहे, यूएस और भी दूसरे कंट्रीज ने अपना विवाद पूरी तरह, पूरा जो व्यापार है वो पूरी तरह से खत्म कर दिया है रशिया के साथ में। उसके साथ साथ यहाँ पे बोला गया जो वेस्टर्न एलाइज है वो यहाँ पर क्या कर सकती हैं, जो इंपोर्ट टैरिफ वगैरह वो इंक्रीज कर सकती हैं, कोटा लगा सकती हैं। मतलब जो भी रशिया अपना कोई सामान भेजता है तो उसके ऊपर बहुत सारा टैक्स, ड्यूटी, एक्स्ट्रा चार्जेस लगाए जा सकती हैं, उनको बैन भी किया जा सकता है। रशिया की जो सर्विसेज दूसरे कंट्री के अंदर है वो कट डाउन की जा सकती हैं। तो ये यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, इससे रशिया को काफ़ी प्रॉब्लम होगी। इस एमएफएन स्टेटस के बाद यहाँ पर आप ये भी देख पाओगे जो यूएस है, यूएस ने ऑलरेडी यहाँ पर रशिया का जो तेल है, रशिया का जो गैस है उसको ऑलरेडी बैन कर दिया है। तो ये गैस, तेल, इन सबको बैन करने के बाद एमएफएन स्टेटस भी यहाँ पर अगर रद्द कर दिया जाए, जो कि कर दिया गया, तो इससे और प्रॉब्लम्स यहाँ पर रशिया को फेस करनी पड़ सकती हैं, ऐसा ही बताया गया। यूरोपियन यूनियन ने ऑलरेडी यहाँ पर अपना 70% जो भी इंपोर्ट है, जैसे टोबैको का, पोटैश का हो गया या वुड, स्टील, ये जो भी चीज़ें हो गई, ये सब जो परचेज करती थी यूरोपियन यूनियन, वो सब यहाँ पर बैन लगा दिया गया है। मतलब रशिया से आज के टाइम पर व्यापार ना के बराबर कर रही हैं वेस्टर्न कंट्रीज और यूएस। उसके पीछे का एकमात्र रीजन जो कि आप लोगों को पता ही है। ओके, नाउ आते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। नेक्स्ट आर्टिकल में यहाँ पर बात की गई न्यूज़ है कि जो हमारी केंद्र सरकार है उन्होंने प्लानिंग करी है कि वो कुछ विलेजेस, कुछ गांव को यहाँ पर पूरी तरह से एस्टेब्लिश करने वाले हैं चाइना बॉर्डर के ऊपर। ठीक है, अब ये जो इंडिया चाइना का बॉर्डर है यहाँ पर ये पूरी तरह से गांव बनाए जाएंगे और ये सब एक प्रोग्राम के अंडर में किया जाएगा जिसका नाम है वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम। तो यहाँ पर आप देख पाओगे इसके ऊपर आर्टिकल है और इंपॉर्टेंट है क्योंकि जो भी मिशन है, स्कीम्स है, योजना है, जो भी ये इंपॉर्टेंट है सरकारी डॉक्यूमेंट्स के रिगार्डिंग, ये बहुत आपको इंपॉर्टेंट देखने को मिलता है क्योंकि डायरेक्टली इनके रिगार्डिंग क्वेश्चन बन जाता है। नाउ वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम के बारे में जब हम बात करते हैं तो ये प्रोग्राम क्या है इसके बारे में आपको पता होना चाहिए ताकि आप लोग एग्जाम्पल वगैरह में भी इसको अच्छे से कोड कर पाओ। देखो ये जो वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम है इसका मेजर मकसद है कि जो इंफ्रास्ट्रक्चर है गाँव के अंदर, खासकर इंडिया चाइना के बॉर्डर वाले रीजन पर जो गांव आपको देखने को मिलेंगे वहां पर इंफ्रास्ट्रक्चर आज के टाइम पर बहुत कमज़ोर है, उसको और ज़्यादा बेहतर बनाने के ऊपर फोकस रखने के बारे में चर्चा की गई है। साथ ही साथ इंफ्रास्ट्रक्चर को इंप्रूव करेंगे हम उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश और अरुणाचल प्रदेश वाले एरिया पर। एक मैं आपको मैप दिखाता हूँ, एक मैप मैंने लगा रखा है, इस मैप में आपको काफ़ी सारी चीज़ें क्लियर हो जाने वाली हैं। जैसा आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे, इधर आपको इंडिया देखने को मिलेगा, ऊपर आपको चाइना देखने को मिलेगा। हालांकि ये तिब्बत वाला रीजन है जिसको चाइना ऑलरेडी कब्जा चुका है। अब इंडिया और चाइना के बीच में यहाँ पर बहुत सारे एरियाज है जहाँ पर आपस में विवाद रहते हैं। जैसे आप दोनों का नक्शा देखने के बाद ये देखोगे अक्साई चीन वाला एरिया, ये जो हिस्सा ये पूरी तरह से आज के टाइम पर चाइना ने कब्जा रखा है, हालांकि ये हिस्सा भारत का ही है। तो इस वाले पर्टिकुलर एरिया पर दोनों कंट्रीज के बीच में काफ़ी बड़ा विवाद क्रिएट हो जाता है। यहाँ पर भी बहुत सारे एरियाज हैं, जो बहुत सारे गाँव आपको देखने को मिलेंगे जो कि वेल डेवलप्ड नहीं है, यहाँ पर प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है। तो प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने के बारे में यहाँ पर इस पर्टिकुलर एरिया में चर्चा की जा रही है इसी वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम के अंडर में। उसके साथ साथ यहाँ पर सेंट्रल सेक्टर में कुछ छोटे छोटे हिस्से आपको यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं, यहाँ पर भी विवाद रहता है, यहाँ पर भी छोटे छोटे गांव हैं जिनको डेवलप करने के बारे में चर्चा की जा रही है। उसके बाद यहाँ पर भी आपको छोटे छोटे गांव देखने को मिलेंगे जिनको डेवलप करने के बारे में चर्चा की जा रही है। देन उसके बाद अरुणाचल प्रदेश के अंदर आपको काफ़ी सारे गाँव देखने को मिल जाते हैं, इधर इंडिया चाइना के बॉर्डर के ऊपर, उनको भी डेवलप करने के बारे में चर्चा की जा रही है। एक पर्टिकुलर एरिया अरुणाचल प्रदेश का यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, इसका नाम है तवांग वाला रीजन। यहाँ पर काफ़ी डिस्प्यूट रहता है, एग्जैक्टली चाइना इसको एरिया के अंदर यहाँ पर इनके सोल्जर्स जो है वो एंट्री कर जाते हैं बार बार, उनको खदेड़ा भी जाता है। हमारी जो आर्मी है इंडियन आर्मी, वो इन सोल्जर्स को खदेड़ती भी है वापस चाइना के अंदर। तो तवांग रीजन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। क्लियर हुआ, ये कुछ चीज़ें क्लियर हुई हैं। तो अगर हम लोग बात करें वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम के बारे में तो आपने इसको समझ लिया कि इसका मकसद क्या है। नाउ इस प्रोग्राम के अंडर में जो रेसिडेंशियल और टूरिस्ट सेंटर है वो भी बनाए जाएंगे, लोग आराम से रहेंगे, प्लस यहाँ पर आके घूमना फिरना भी कर सकते हैं, जिससे यहाँ पर उस पर्टिकुलर एरिया की इकॉनमी वगैरह बढ़ती रहे। फिर उसके बाद यहाँ पर बताया गया साथ ही साथ यहाँ पर ये क्या करेगा, एक इंप्रूवमेंट देगा रोड्स के अंदर, मतलब जो रोड की कनेक्टिविटी है उसको इंप्रूव किया जाएगा, डेवलपमेंट किया जाएगा, रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज को यहाँ पर लगाया जाएगा। प्लस उसके बाद भी यहाँ पर हम लोग इन एरियाज़ के अंदर, इन गाँव के अंदर दूरदर्शन का एक्सेस देने वाले हैं, प्लस एजुकेशन से संबंधित जो भी चैनल्स होंगे वो यहाँ पर प्रोवाइड करवाए जाएंगे, प्लस यहाँ पर सपोर्ट दिया जाएगा ताकि लोग अपना जीवन जो है अच्छे से व्यतीत कर पाएँ। तो वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम क्या है, आई होप आप लोग इसके बारे में समझ गए होंगे। तो यूनियन बजट के अंदर जो भी अभी 2022 तेईस वाला बजट था, इसी बजट के अंदर इन गाँव के बारे में डिस्कशन किया गया था कि हाँ हम लोग जो बॉर्डर के पास गाँव हैं उन गाँव के ऊपर काफ़ी सारा काम करने वाले हैं। अब बात करते हैं इनका मेजर फोकस क्या रहने वाला है। इनका मेजर फोकस रहने वाला है लोगों के जीवन व्यतीत करने के ऊपर, लोगों की लाइवलीहुड के ऊपर। उसके साथ साथ यहाँ पर रोड कनेक्टिविटी की जाएगी, घर बनाए जाएंगे, रूरल इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप किया जाएगा, रिन्यूएबल एनर्जी को डेवलप किया जाएगा, टेलीविज़न और ब्रॉडबैंड के कनेक्शंस यहाँ पर लगवाए जाएंगे। ये जो ऑब्जेक्टिव है ये ऑब्जेक्टिव यहाँ पर पूरा किया जाने वाला है। यहाँ पर पूरी तरह से आप कह सकते हो इस ऑब्जेक्टिव को पूरा और मजबूत करेगा हमारा जो भी एक तरीके से एरिया है, खासकर लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल वाला, वहाँ पर इसको मजबूत किया जाएगा। और ऑब्जेक्टिव बेसिकली यहाँ पर यही है, बस खाली हम लोग अपना जो भी एरिया है इंडिया चाइना बॉर्डर के ऊपर, वहाँ पर हम इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत करके लोगों की कनेक्टिविटी वहाँ से बनाए रखें, क्योंकि ऑब्वियस ही बात है अदरवाइज चाइना के साथ हमारे काफ़ी सारे कंसर्न देखने को मिल जाते हैं और चाइना काफ़ी सारी जगह पर अपनी यहाँ पर जो घुसपैठ है वो करता रहता है, जैसा एलएसी वाले रीजन में हम लोग देख पाते हैं। क्लियर हुआ, ये हो गई। उसके बाद यहाँ पे अगर हम लोग देखें इसकी ज़रूरत क्या है, मतलब वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम की क्या ज़रूरत है, क्यों हम लोगों को गांव को डेवलप करना है, उसके पीछे का रीज़न क्या है। रीज़न तो आप समझ गए होंगे, क्योंकि चाइना ने भी अपनी साइड से काफ़ी सारा इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप कर रखा है। चाइना ने अपनी साइड से काफ़ी सारे गांव बना रखे हैं, काफ़ी सारा इंफ्रास्ट्रक्चर कर रखा है, पूरा तरीके से डेवलपमेंट चल रहा है। ठीक है, चाइना ने नए नए रेसिडेंट्स यहाँ पर बना रखे हैं अपने बॉर्डर एरियाज़ के ऊपर। तो जब हम लोग अपना इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करते हैं तो यहाँ पर चाइना खड़ा हो जाता है। अदरवाइज आज के टाइम पर उसने इतना सारा इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप कर रखा है तो उसमें यहाँ पर कोई बात नहीं है। ये चीज़ें हम लोग देख पाते हैं, इसी वजह से हम लोग को आवश्यकता है हम लोग इस वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम को इम्प्लीमेंट करें। उसके बाद अगले आर्टिकल में हम डिस्कस करेंगे दांडी मार्च के बारे में। इंपॉर्टेंट ज़बरदस्त न्यूज़ है। न्यूज़ क्या निकल कर आ रही है कि हमारे प्राइम मिनिस्टर ने अभी यहाँ पर श्रद्धांजलि दी है महात्मा गांधी जी को और भी सारे इंपॉर्टेंट पर्सन्स को जिन्होंने यहाँ पर दांडी मार्च किया था 1930 के अंदर में। तो इसका यहाँ पर न्यूज़ ये क्या है, अरे यार मैं तो न्यूज़ लेकर आया था वैसे तो, यहाँ पर न्यूज़ कटिंग मैंने लिखा ही थी। देखो पीआईबी का ये आर्टिकल था, पता नहीं कहाँ गया, कोई बात नहीं। उसके साथ साथ यहाँ पर हमारे प्राइम मिनिस्टर ने ट्वीट भी किया था, वो ट्वीट भी मैंने यहाँ पर लगा रखा था। फिलहाल इतिहास पर आते हैं, डायरेक्ट बात करते हैं दांडी मार्च के बारे में। ये सिंपल सा आर्टिकल आपका जीएस पेपर वन हिस्ट्री से रिलेट हो जाएगा। देखो दांडी मार्च या यहाँ पर सॉल्ट मार्च के नाम से आपने जाना होगा, ठीक है। अब ये जो सॉल्ट क्या है, नमक है। सॉल्ट को लेकर एक मार्च हुई थी, वो क्यों हुई थी वो समझते हैं। जो सॉल्ट मार्च है ये होती है मार्च से लेकर अप्रैल के बीच में 1930 का ये समा था, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर क्या बोला गया, जो महात्मा गांधी जी थे और साथ ही साथ यहाँ पर 78 और भी लोग थे साबरमती आश्रम से, ये लोग यहाँ पर इस दांडी यात्रा को स्टार्ट करते हैं 12 मार्च 1930 को। और यहाँ पर इसको पूरी तरह से दांडी यात्रा को जैसे जैसे यहाँ पर स्टार्ट किया जाता है, उसके बाद यहाँ पर अगर लोग बात करें डांडी मार्च को स्टार्ट करने का मेजर मकसद ये था कि जो ब्रिटिश सरकार, जो अंग्रेजों ने नमक को बनाने के ऊपर टैक्स लगा दिया था, क्योंकि समुद्र से नमक बनता था, अब समुद्र में से यहाँ पर नमक अगर कोई बनाता था तो उसके ऊपर टैक्सेस लगते थे। तो इस टैक्स को ख़त्म करने के लिए, इस रूल को ब्रेक डाउन करने के लिए यहाँ पर ये डांडी मार्च करी गई थी। देखो यहाँ पर 21 दिन तक पैदल चला गया था इस पूरे डांडी मार्च के अंदर हमारे महात्मा गांधी जी के थ्रू, और भी बहुत सारे एमिनेंट, बहुत ज़्यादा फेमस पर्सन थे उनके थ्रू। उसके बाद यहाँ पे बोला गया ये सब पहुँचते हैं डांडी, डांडी नाम की जगह है, वहाँ पर पहुँचते हैं कब? वो पहुँचते हैं 5 अप्रैल को। तो 12 मार्च से स्टार्ट हुआ, 5 अप्रैल को पहुँचे और वहाँ पर जाकर इन्होंने नमक बनाया और बिना यहाँ पर किसी टैक्स वगैरह को पे किए, और मतलब ये जो लॉ है इसको तोड़ा भी। अब यहाँ पर क्या हुआ, जब इन्होंने सॉल्ट बना लिया, नमक बना लिया डांडी के अंदर, उसके बाद गांधी जी यहाँ पर धरासना सॉल्ट वर्क्स की तरफ बढ़ते हैं आगे। 40 किलोमीटर दूरी पर वो देखने को मिलता था, लेकिन जब आगे जाते हैं तो उनको तभी वहाँ पर अरेस्ट कर लिया जाता है 5 मई को, ऐसा भी बताया गया। ठीक है, तो इनको बाद में अरेस्ट कर लिया जाता है। अब इसी के ऊपर एक क्वेश्चन आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। यूपीएससी प्रीवियस ईयर 2009 में क्वेश्चन पूछा गया था, which one of the following began with the Dandi march. तो डांडी मार्च के साथ साथ यहाँ पर क्या और स्टार्ट हुआ था, तो इसका करेक्ट आंसर सी है, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट। अगर आप लोगों ने हिस्ट्री पढ़ी है तो डेफिनेटली आप लोग यहाँ पर इसको समझ गए होंगे। नाउ तो ये सॉल्ट का पूरा का पूरा क्या था मैंने आपको समझा दिया, टैक्स वगैरह क्या लगाए जा रहे थे, जो अंग्रेज थे उन्होंने टैक्स लगाया, तो उसी टैक्स वाले लॉ को तोड़ने के लिए यहाँ पर डांडी मार्च की गई और लॉ को तोड़ा भी, यहाँ पर सॉल्ट बनाया भी, फिर उसके बाद यहाँ पर गांधी जी को अरेस्ट भी कर लिया जाता है। फिर यहाँ पर सॉल्ट सत्याग्रह का समय देखने को मिलेगा, जो ये कांग्रेस पार्टी है in the Lahore session of December 1929। तो यहाँ पर उस समय की बात है 1929 में लाहौर सेशन में जब यहाँ पर कांग्रेस पार्टी होती है तो वो एक पूर्ण स्वराज रिजोल्यूशन को पास करती है, हम लोग को यहाँ पर एक कंप्लीट इंडिपेंडेंस चाहिए। ठीक है, अब यहाँ पर इस पूर्ण स्वराज को यहाँ पर मतलब जारी करने के बारे में चर्चा की जाती है। तेईस छब्बीस दिसंबर 1930 में यहाँ पर इसको पूरी तरह से प्रोक्लेम किया जाता है, मतलब इसकी घोषणा की जाती है कि हम लोग को बिल्कुल पूर्ण स्वराज यहाँ पर चाहिए। उसके बाद यहाँ पर जो महात्मा गांधी जी हैं वो अपना एक पाथ चूज़ करते हैं नॉन वायलेंस का, कि हम लोग यहाँ पर बिल्कुल भी हिंसा नहीं करेंगे, और नॉन वायलेंस के साथ ही साथ यहाँ पर इस सॉल्ट टैक्स को तोड़ते भी हैं ब्रिटिश सरकार के अगेंस्ट में, जो भी ब्रिटिश सरकार ने ये सॉल्ट के ऊपर, नमक बनाने के ऊपर टैक्स लगाया था, इसको तोड़ भी देते हैं। नाउ ये सॉल्ट ही क्यों, नमक का, नमक के ऊपर क्यों टैक्स लगाया सरकार ने, और फिर नमक के ऊपर ये टैक्स क्यों तोड़ा गांधी जी ने, इसके पीछे का रीज़न क्या है? देखो सॉल्ट ना एक कॉमन सा कम्युनिटी था जिसको हर एक व्यक्ति, हर एक तबका का व्यक्ति यहाँ पर इसको यूज़ कर रहा था, हर एक कम्युनिटी इसको यूज़ कर रही थी। जो पुअर पीपल थे वो सब यहाँ पर बुरी तरह से परेशान हो चुके थे क्योंकि सॉल्ट के ऊपर टैक्स लग रहा था। तो इसी टैक्स को तोड़ने के लिए यहाँ पर गांधी जी ने ये डांडी मार्च को रखा।
और होता क्या है कि देखो यहाँ पे जो अंग्रेज थे इन्होंने एक एक्ट को पास कर दिया जिसका नाम था 1882 सॉल्ट एक्ट। तो यहाँ पर इससे पहले तो कहानी बहुत अच्छी चलती थी, जो हम लोग थे हम लोग बहुत बिल्कुल फ्री में, इंडियंस बिल्कुल फ्री में आराम से समुद्र में से जो ये नमक है इसको बना लेते थे, इसमें कोई भी चार्जेस वगैरह नहीं लगता था, कोई टैक्स नहीं लगता था। लेकिन इस एक्ट के आने के बाद यहाँ पर ब्रिटिश गवर्नमेंट ने ये चालू कर दिया कि भाई अब इसके ऊपर टैक्स लगेगा, अगर आप लोग नमक बनाते हो समुद्र से तो आपको यहाँ पर कुछ कर देना होगा, कुछ टैक्स यहाँ पर देना होगा। अब ये जो टैक्स है यहाँ पर इसकी वजह से जो काफ़ी सारे पुअर पीपल थे वो बुरी तरह से सफ़र हो रहे थे। नाउ ये जो पूरा का पूरा सॉल्ट एक्ट है इसने एक ब्रिटिश मोनोपोली यहाँ पर जनरेट कर दी थी। मतलब कि ब्रिटिश सरकार ने क्या बोला कि भाई हम टैक्स लेंगे, तो इससे पूरा का पूरा इनका मोनोपोली हो गया। मोनोपोली मतलब यहाँ पर एक बायर होगा, सॉरी एक सेलर होगा और नंबर ऑफ बायर्स होंगे। तो इसी प्रकार से यहाँ पर ब्रिटिशर्स ने ये किया कि जो प्रोडक्शन ऑफ सॉल्ट है वो अपने हाथ में रखा, प्लस यहाँ पर इसको लेकर काफ़ी सारे टैक्स वगैरह लागू कर दिए। और कोई भी अगर इस जो भी एक्ट है ये कोई जो भी यहाँ पर रूल्स एंड रेगुलेशन अगर इसका कोई वोलेशन करता है, इसका उल्लंघन करता है, तो यहाँ पर उसको एक सज़ा दी जाएगी, वो एक क्रिमिनल ऑफेंस है। ये सारी बातें इस टैक्स के रिगार्डिंग बताई गई थी। नाउ ये जो सॉल्ट सत्याग्रह है इसके साथ ही यहाँ पे अगर हम लोग बात करें, महात्मा गांधी जी ने यहाँ पर स्टार्ट कर दिया था हिंदू मुस्लिम सबको यूनाइट करना, सबको एक साथ लाना। बिकॉज यहाँ पर जो कारण था वो बिल्कुल सेम था, वो यही था कि सॉल्ट के ऊपर टैक्स लग रहा है, जिसकी वजह से काफ़ी सारी जो लोग हैं वो बुरी तरह से सफ़र कर रहे हैं। तो आप कहोगे चलो ये सारी बातें हो गई, गांधी जी ने लॉबी तोड़ दिया, तो इसका रिजल्ट क्या निकल कर आया, आउटकम क्या था? तो यहाँ पर क्या हुआ, बहुत सारे जो लोग हैं वो यहाँ पर साथ में इकट्ठे हुए, साथ में आए, वीमेंस भी यहाँ पर थी, डिप्रेस क्लास के लोग भी आज के टाइम, डिप्रेस क्लास के लोग भी उस टाइम के देखने को मिलते थे। नाउ ये जो मूवमेंट है ये पूरा का पूरा जो ये सॉल्ट को लेकर मूवमेंट चलाया गया था, इसने दिखाया पावर ऑफ नॉन वायलेंस की हम लोग अहिंसा के रास्ते पर चलते हुए भी हम पूरी तरह से लड़ सकते हैं। उसके साथ साथ 1931 में महात्मा गांधी जी ने रिलीज़ किया, और महात्मा गांधी जी को रिलीज़ किया गया था नाइनटीन, क्योंकि महात्मा गांधी जी को अरेस्ट कर लिया था, मैंने आपको बताया डांडी मार्च के दौरान। तो यहाँ पर बाद में इनको रिलीज़ किया जाता है, इनको छोड़ा जाता है, और बाद में यहाँ पर महात्मा गांधी जी मिलते हैं लॉर्ड इरविन से। लॉर्ड इरविन जो कि सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट को रोकना चाहता था। नाउ अब जब मीटिंग हुई तो एज अ रिजल्ट क्या सोल्यूशन निकल कर आया, गांधी इरविन पैक्ट यहाँ पर साइन किया गया, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट खत्म हुआ और इंडियंस को यहाँ पर अलाउ किया गया कि हम लोग सॉल्ट बना सकते हैं और अपने डोमेस्टिक यूज़ के लिए हम लोग सॉल्ट बनाकर उसको प्रॉपर यूज़ भी कर सकते हैं। तो ये यहाँ पर इन्फॉर्मेशन हमारे लिए निकल कर आ जाती है। आई होप आपको काफ़ी अच्छे से सारी इन्फॉर्मेशन क्लियर हो चुकी है। फटाफट यही कुछ आर्टिकल्स है जिनका हम लोग रिविजन लेने वाले हैं। आज हम आज हमने काफ़ी कम आर्टिकल लिए हैं क्योंकि टेक्निकल इशू था, तो दोपहर में यहाँ पर लैपटॉप सही हो पाया, जिसके बाद मुझे काफ़ी कम टाइम मिला, लेकिन उसके बाद भी इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स आपको कवर करवा दिए हैं। बात करते हैं इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी ने यहाँ पर एक रिपोर्ट पब्लिश करी जहाँ पर भारत आज के टाइम पर कोयले का ज़्यादा यूज़ कर रहा है, हमने इसको डिस्कस किया। Carbon dioxide emissions, renewable energy काफ़ी स्लो डाउन हो चुकी है। दुनिया भर के अंदर क्या हो रहा है, पोस्ट कोविड प्री कोविड यहाँ पर एक एरा डेवलप हो चुका है। उसके साथ साथ यहाँ पर बताया गया कि जो कोयले की तरफ यहाँ पर क्यों लोग बढ़े, क्योंकि आज के टाइम पर अगर हम लोग बात करें कोयला काफ़ी सस्ता देखने को मिला as compare to the other resources. उसके बाद कोयले का कंजम्पशन भारत के अंदर कहाँ पर स्टैंड करता है, भारत यहाँ पर सेकंड लार्जेस्ट इंपोर्टर है। प्लस हम लोग यहाँ पर इंडोनेशिया, ऑस्ट्रेलिया, साउथ अफ्रीका से परचेज करते हैं। हाईएस्ट कोल रिजर्व्स कहाँ कहाँ पर देखने को मिलेंगे। फिर प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव बातों को हम लोगों ने जाना, कोयला क्या है, इंडिया के अंदर कोयले का क्या यूज़ है, प्लस चार प्रकार के आपको कोयले देखने को मिलते हैं, उनकी डिटेलिंग हम लोगों ने समझी, कहाँ कहाँ पर देखने को मिलते हैं वो हमने समझा। देन उसके बाद इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी के बारे में हमने जाना, जिसने यहाँ पर इस पूरे रिपोर्ट को पब्लिश किया। इसने यहाँ पर बताया कि इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी के अंदर टोटल यहाँ पर कितने मेंबर्स हैं। फिर उसमें हम लोगों ने डिस्कस किया जो जो इंपॉर्टेंट रिपोर्ट्स हैं जो कि आईए के थ्रू पब्लिश की जाती हैं। देन उसके बाद हमने इंपॉर्टेंट डे को कवर किया, नेशनल वैक्सीनेशन डे के बारे में जाना और उसका थीम क्या है आपके बारे में हमने जाना, vaccine for work for all करके आपका बार का थीम देखने को मिलेगा। फिर एक आर्टिकल हमने डिस्कस किया जहां पर रशिया का मोस्ट फेवर्ड नेशन स्टेटस को रद्द कर दिया गया है। Indian Express का आर्टिकल था, मैंने आपको रशिया यूक्रेन के वॉर के बारे में थोड़ा सा बताया। फिर उसके बाद मोस्ट फेवर्ड नेशन होता क्या है वो हम लोगों ने समझा, इसका ओरिजिन कैसे हुआ, इसके एडवांटेजेस क्या क्या हैं, भारत ने कैसे विड्रॉ किया, प्लस विड्रॉ करने का क्या प्रोसीजर है, प्लस रशिया के ऊपर क्या इंपैक्ट पड़ेगा वो हम लोगों ने समझा। देन उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल में हमने यहाँ पर देखा कि हमारी भारत सरकार ओपन कर रही है वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम को, वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम यहाँ पर लगाया जाएगा। उसके बाद यहाँ पर और क्या दिया गया, यहाँ पे हम लोगों ने देखा वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम जो है ये इंप्लीमेंट होगा, जिसकी वजह से इंडिया चाइना के बॉर्डर पर हम लोग नए नए गाँव के इंफ्रास्ट्रक्चर का डेवलप करने वाले हैं, उनके इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत करने वाले हैं। खासकर उत्तराखंड, अरुणाचल प्रदेश और हिमाचल प्रदेश वाले रीजन के अंदर हम लोग ये काम करेंगे। एजुकेशन प्रोवाइड करवाने वाले हैं, educational चैनल्स और दूरदर्शन तक यहाँ पर पहुँचाया जाएगा। मेजर फोकस बस इतना ही यहाँ पर यह है कि जो कनेक्टिविटी है ये सब यहाँ पर हमारी बहुत अच्छे से बन जाए, हम लोग इंफ्रास्ट्रक्चर को ज़्यादा बेहतरीन तरीके से डेवलप कर पाएँ। उसके बाद हमने लास्ट में डिस्कस किया दांडी मार्च के बारे में। प्राइम मिनिस्टर ने अभी यहाँ पर श्रद्धांजलि दी है महात्मा गांधी जी को दांडी मार्च के अवसर पर। दांडी मार्च कब से कब तक हुआ वो हम लोग ने समझा, इसका इतिहास क्या है, इसको लेकर एक क्वेश्चन क्या है, सॉल्ट सत्याग्रह क्या था, सॉल्ट यहाँ पर क्यों ही है। उसके बाद हमने डिस्कस किया इसका आउटकम क्या है। नाउ इसी के साथ हम लोग करते हैं अब अपने लेक्चर को समाप्त और मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।